इसमें दे रखा है 11 का 11 का रिलेशन दे रखा है 242 से and 14 का रिलेशन दे रखा है 392 से 11 का स्क्वायर होता है 121 और अगर इसमें multiply by 2 करते तो हमें मिलेगा 242 similarly 14 का स्क्वायर होता है 196 और इसको अगर multiply 2 करेंगे तो मिलेगा 392 ओके 392 तो 162 तो सबसे पहले 162 से हमें उल्टा चल रहा है तो multiply 2 करें तो इसको divide by 2 करते हैं तो अगर divide by 2 करेंगे तो यह हो जाएगा 81 which is square of 9 तो option D हमारा correct answer हो जाएगा 9